कैसे हैं आप में नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको क्रिशना हरबल आयरविदा ब्रांट के पपाया लीफ जूस के बारे में रिव्यू दूंगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये जूस आपके बोड़ी को के इस तरीके से फायदा देता है इसके बेनिफेट, साइड इफ़ाइक यूजिस, प्राइस और डोज इन सब के बारे में आज अपन डिटेल में बात करेंगे डिटेल में इसका रिव्यू करेंगे इससे पहले कि कई वीडियो में आपको इस ब्राइड के प्रोज़क्ट का रिव्यू किया है ये अधिकतर आयरविदिक प्रोज़क्ट बनाता है जो के केमिकल फ्री होते हैं जिनके सैड इफेक्ट भी नहीं होते हैं इसलिए मैं आज इसी प्राइड के पापाया लीफ जूस के बारे में बात कर लेती हूं तो जूस है जड़ी बूटियों से मिलकर बनाएगी का अरविदिक दवा है जिसको क्रिष्णा हर्बल ब्रांटारा मैनुफेक्ट्र किया गया है ये जूस इस जूस का उप्योग आपके डेंगु के बुखार में बहुत ही ज्यादा इस्तिमाल में लाए जाता है क्योंकि जो डेंगु का बुखार होता है वह आपके डेंगु को डाउन कर देता है तो प्लेट लिट को इंक्रीज करने में इस जूस का इस्तिमाल किया जाता है प्लेट लेट की जो काूंटेशन है उसे बढ़ाने के लिए जूस कामे लाए जाता है और अगर आप अपनी बनाए रखना चाहते हैं या अपनी पाचन सत्की को बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस जूस का इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर मतलब आपके सरी के विवने प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए ये बहुत ही अच्छा जूस है पर ये मोस्टली रूप से आपके डेंगू के बुखार के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा माना जाता है इसके अंदर गईज जो इंग्रीडेंट मिला जाते हैं सारे औसिदिय तत्त मिला जाते हैं सारे प्राकर्टिय तत्त मिला जाते हैं जो आपके बोड़ी को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुचाते हैं बलके आपके डेंगू के बुखार जैसी समस्या को दूर करने म लीवर को healthy बनाये का काम करते हैं इसके अंदर गई मुख्य इंग्रीडेंट पापाया लीफ यानि के पपीते की पत्ति इसके अंदर प्रेजेंट है और भी इंग्रीडेंट अपर एक्टिव इंग्रीडेंट पापाया की पत्ति है इसका डोज किस तरीके से लेना है आपको कि णिया लीफ मुख्यूले जूस लेना तीस एमल और इसको पानीं और फाली पेट इसका खाली पंडैस करें और रात में सोने से 1 गंटे पहले से सेवन करना हैं या ने किस तरहिं सेवन करना हैं किस तरहिए नहीं करना क्योंकि इस वर..... सब्सक्राइब जमादक लाओं आप मेडिकल इसकी फायदा देती है किसी को नुक्सान भी कर सकती है इसलिए डॉक्टर की सला कि में चियरे भी ना करें ना ही खुराक से जाधा मात्रा में इसको लें आप भूलेंगे कि इसको आप कहां से खरीदे तो आप इसे आपको काफी अच्छी डिस्कॉंट में मिल जाती है इसके अंदर गईज सुगर भी एर नहीं है 100% आयर विदिक है प्योर है सेफ है डाविटीज के पेशेंट भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं पर गईज अगर आपको किसी भी प्रकार का रोग हो चाहिए वह डाविटीज जै है तो प्लीज लाइक कीजिए फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए जिससे आपको उनएने वीडियो के अपडेट मिलती रहें नएनी जानकारिया मिलती रहे और गईज बैल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिए जिससे जो भी हम वीडियो जालते हैं टा याद रखेंगा इस जॉक्टर की सला के विना सेवन ना करें खुराक से जादा मात्रा में ना लें अगर यह प्रोजेक्ट आपको मार्केट में नहीं मिल रहा हूँ तो एक डिस्किप्शन बॉक्स में चेक कल लें मैंने लिंक शेयर की हुई यह उस लिंक पर आप क्लिक करके इसको खरी सकते हैं सो गैस धन्यवाद